Hello students, I hope all of you are fine. As you know that we were discussing about uh, the subsidiary alliance policy of uh, Lord Wellesley. Lord Wellesley जो सत्रह सौ अट्ठानवे से 1805 तक भारत का गवर्नर जनरल बनकर रहा, उसने एक नीति अपनाई थी जिसको सहायक संधि और अंग्रेजी में सब्सिडियरी अलायंस उसको बोला जाता है। लॉर्ड वेल्सली से पहले आप जानते हो कि कुछ गवर्नर जनरल रहे, जैसे हमने वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में पढ़ा है, सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ पिचासी तक रहा। उसके बाद एक साल के लिए गवर्नर जनरल आया था जिसका नाम था जॉन मैकफरसन, वो सत्रह सौ पिचासी से सत्रह सौ छियासी तक रहा। सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे तक लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है भारत का गवर्नर जनरल बनकर रहा। कॉर्नवालिस के बाद फिर सत्रह सौ तिरानवे से लेकर सत्रह सौ अट्ठानवे तक सर जॉन शोर भारत का गवर्नर जनरल रहा और उसके बाद सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच तक लॉर्ड वेलेजली। तो देखिए, Lord Wellesley was a great imperialist, वो बहुत बड़ा साम्राज्यवादी था और आप जानते हो कि वो अग्रगामी नीति का अनुसरण कर रहा था। उसे लग रहा था कि भारत में जो अंग्रेज़ों द्वारा अहस्तक्षेप यानी नॉन इंटरफेरेंस की जो नीति अपना, अपनाई जा रही है वो आगे आने वाले समय के लिए ब्रिटिश साम्राज्य के लिए हानिकारक सिद्ध होगी। इसलिए उसने भारत में कंपनी के राज्य का विस्तार करने के लिए सत्रह सौ अट्ठानवे में एक प्रणाली अपनाई, एक नीति अपनाई जिसे सहायक संधि नीति के नाम से जाना जाता है। ये क्या था? ये एक्चुअली संधि, ये एक प्रतिज्ञा पत्र था जिसे भारतीय शासकों पर ज़बरदस्ती जो है थोपा गया था और भारतीय शासक भी इस प्रतिज्ञा पत्र पर हस्ताक्षर करने में या इसे स्वीकार करने पर विवश थे। They were compelled to sign on it. इसका कारण यह था कि भारतीय शासक बहुत ही अयोग्य थे और असंगठित थे और ये जो नीति थी ये कंपनी के लिए कोई नई नीति नहीं थी। वास्तव में कंपनी तो क्लाइव के समय से ही, लॉर्ड क्लाइव जो था ना, जो पहला गवर्नर था, उसके समय से ही भारतीय शासकों के साथ ऐसा व्यवहार करती आ रही थी। तो इस प्रणाली का जन्म तो तभी हो चुका था, लेकिन मतलब जब अंग्रेज़ों ने बंगाल में राजनीतिक शक्ति पकड़ी थी, लेकिन एक निश्चित रूपरेखा जो प्रदान करी थी इस नीति को, यानी सहायक संधि को, वो लॉर्ड वेल्सली ने की थी, इसलिए ये प्रणाली उसके नाम के साथ जुड़ गई।
तो देखिए, अब, अब हम ये जानेंगे इस क्वेश्चन में कि ये संधि क्या होती थी, ठीक है, इस संधि की क्या-क्या शर्तें होती थी, इस संधि के क्या गुण थे और क्या दोष थे, या लाभ हानि कुछ भी कह लो आप। तो let's try to understand what was the policy of subsidiary alliance. तो देखिए, ये जो अलायंस होता था, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक प्रतिज्ञा पत्र होता था, ये जो भारत के जो देसी राज्य हुआ करते थे ना, देशी राज्य और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच एक समझौता होता था। It was a contract between the local rulers of India and the East India Company. इसके द्वारा क्या होता था कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी, वो देशी राज्य को सह-, सैनिक सहायता देने का वचन देती थी। ठीक है, समझ रहे हो इस बात को? जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो भारत के देशी राज्य के शासक को सैनिक सहायता देने का वचन देती थी, जिसके बदले देशी राज्य, अ, देशी, अ, जो शासक होता था उसको कुछ शर्तों को स्वीकार करना होता था। ठीक है, अब अंग्रेजों से सैनिक सहायता ले रहे हैं तो कुछ शर्तें स्वीकार करनी होती थी। वो शर्तें क्या थी, अब हम पढ़ने जा रहे हैं कि सहायक संधि की शर्तें क्या-क्या थी। सबसे पहली शर्त तो ये थी कि देशी राज्य के शासक को अपने राज्य में एक अंग्रेज सेना रखनी होती थी, एक अंग्रेजी सेना रखनी होती थी जिसका खर्चा या जिसका व्यय उसी देशी शासक को उठाना पड़ता था, लेकिन सेना ये अंग्रेजों की होती थी। This is interesting. यानी खर्चा देशी शासक को करना होता था और जो सेना थी वो अंग्रेजी सेना होती थी। और यदि शासक खर्चा दे पाने में सक्षम नहीं होता था या खर्चा नहीं देता था तो उसे अपने राज्य का कुछ भाग अंग्रेजों को देना पड़ता था। और जो सहायक सेना होती थी, जो सहायक संधि द्वारा जो, जो सेना होती थी, उसका जो नेतृत्व था वो अंग्रेज अधिकारियों के हाथ में होता था। यानी सेना तो अंग्रेजों की है, खर्चा देशी शासक दे रहे हैं। और क्यों दे रहे हैं? क्योंकि उनको आश्वासन दिया जा रहा है कि अगर तुम्हारे ऊपर कोई आक्रमण होता है तो अंग्रेजी सेना तुम्हारी रक्षा करेगी। ऐसा क्यों किया भारतीय शासकों ने? क्योंकि वो अयोग्य थे। They were unable to, uh, protect their, um, uh, their, uh, empire, यानी अपना जो राज्य है या अपना जो स्टेट है उसको वो सुरक्षित नहीं रख पा रहे, रख पा रहे थे या सुरक्षित रखने में वो सक्षम नहीं थे। They were unable to protect their state from the neighbouring attack from the neighbouring rulers. ऐसा होता था ना कि भारतीय राजा जो है आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे, तो इनके बीच में युद्ध होते रहते थे। तो कई ऐसे शासक थे उस समय जो कि युद्ध करने में और अपने राज्य को सुरक्षित रखने में नाकाम हुए। तो ऐसे जो शासक थे, कमज़ोर असंगठित शासक, वो इस सब्सिडरी अलायंस पर हस्ताक्षर कर दिया करते थे ताकि उनको सुरक्षा मिलती रहे, उनको जहमत ना उठानी पड़े और उनके राज्य सुरक्षित रहे, और इसके बदले में उनको पैसे देने होते थे। और अगर पैसे नहीं होते थे तो फिर अंग्रेज़ों को कुछ राज्य का भाग देना होता था। तो कुल मिलाकर इसका जो उद्देश्य था वो ये था कि अंग्रेज़ों को पैसे दो और अपनी सुरक्षा करो भीतरी संकट के समय में या भीतरी आक्रमण के समय में। बाहर से आक्रमण की बात नहीं हो रही, यहाँ पे भीतरी आक्रमण की बात हो रही है। दूसरी बात कि सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्य को अंग्रेज़ों का आधिपत्य स्वीकार करना पड़ता था और वो उसकी अनुमति के बिना, अंग्रेज़ों की अनुमति के बिना किसी भी अन्य शासक से युद्ध या संधि नहीं कर सकता था। This is interesting. देखिए, जो साइन करता था इस ट्रीटी को, सब्सिडी अलायंस को, वो शासक किसी भी अन्य शासक के साथ न तो संधि कर सकता था और न ही युद्ध कर सकता था। यह अधिकार भी उसके हाथ से चला गया था। इसके अतिरिक्त उसे अंग्रेजों को भारत में सर्वोच्च सैनिक राजनीतिक शक्ति स्वीकार करना पड़ता था और उसे किसी अन्य भारतीय शासक के साथ व्यक्तिगत संबंध भी तोड़ना पड़ता था अंग्रेजों के कहने पर। यानी अब अंग्रेज डिटरमाइन करने लगे कि भारतीय शासकों को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। इसके अतिरिक्त अंग्रेजों के बिना या अंग्रेजों के अलावा वो किसी भी अन्य विदेशी शक्ति से संबंध नहीं रख सकता था। This is very important कि अगर जिसने, जिस शासक ने इस पे साइन कर दिए हैं, जिस शासक ने समझौता स्वीकार कर लिया है, वो शासक किसी भी अन्य यूरोपीय या विदेशी शक्ति के साथ कोई संबंध नहीं रख सकता था। अब देखो, ये this is in the light of the atmosphere that was prevailing at that time, यानी उस समय फ्रेंच भी थे, ठीक है ना, तो फ्रांसीसियों के प्रभाव को कम करने के लिए ऐसा किया था संभवतः। और एक चीज़ और है इसके साथ जुड़ी हुई, संबंध तो रख ही नहीं सकता था किसी अन्य विदेशी कंपनी के साथ या विदेशियों के साथ, साथ साथ वो किसी अन्य यूरोपियन को अपने दरबार में नौकरी भी नहीं दे सकता था। This was basically meant to prevent the influence of French rulers, यानी फ्रांसीसी शासकों या सॉरी फ्रांसीसी लोगों का या East India French East India Company के जो अधिकारी कर्मचारी थे उनके प्रभाव को कम करने के लिए ऐसा किया गया था कि किसी भी अन्य विदेशी के साथ कोई संबंध नहीं रख सकता, ठीक है। फिर उसे अपने राज्य में जो भी ये साइन करता था उसे अपने राज्य में एक अंग्रेज रेजिडेंट रखना होता था, एक अंग्रेजों का नुमाइंदा रखना होता था, और उसी नुमाइंदे की परामर्श या सलाह के आधार पर ही उसे सारा शासन कार्य चलाना पड़ता था। प्रशासन में भी हस्तक्षेप हो गया मतलब। अब देखिए, जिसने साइन कर दिए वो पैसा भी दे रहा है सेना रखने के लिए, और अपने दरबार में एक नुमाइंदा रख रहा है अंग्रेजों का, ठीक है, प्रतिनिधि एक तरह से समझ लीजिए, जो कि परामर्श भी देगा कोई भी जो शासन संबंधी कार्य है। तो इससे क्या है कि ये एक ऐसी शर्त थी कि इससे सदैव देशी राज्यों की गतिविधियों पर अंग्रेजों की दृष्टि बनी रहती थी, ठीक है। तो एक ये शर्त थी। और आखिरी जो शर्त थी वो ये थी कि अगर मतलब जो भी सहायक संधि को स्वीकार करने वाला कोई अगर शासक है तो अगर उसका झगड़ा किसी अन्य राज्य के साथ हो जाता है तो अंग्रेजों को उसे मध्यस्थ स्वीकार करना पड़ता था। यानी अगर उसकी लड़ाई किसी दूसरे शासक के साथ हो जाती है तो बिचौलिए के रूप में अंग्रेजों को उसे स्वीकार करना पड़ता था और जो अंग्रेज कहते थे, जो उनका निर्णय होता था, वो स्वीकार करना पड़ता था। तो ये थी सहायक संधि और उसकी शर्तें। अब मेरे ख्याल समझ गए होंगे। इसका अर्थ मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट में बताता हूँ। धन देकर मित्रता प्राप्त करना, अंग्रेज़ों को धन देकर मित्रता प्राप्त करना, यानी भारतीय शासक अंग्रेज़ों को धन देता था, अंग्रेज़ों की मित्रता उन्हें मिल जाती थी। साथ ही साथ मित्रता का मतलब ये है कि अंग्रेज़ों की सेना जो है वो बाहरी आक्रमण से बाहरी का मतलब कि देश में ही जो अन्य राज्य हैं उनसे आक्रमण से उनकी सुरक्षा प्रदान किया करती थी और इसके बदले में अंग्रेज़ों की कुछ शर्तों को स्वीकार करना पड़ता था। ठीक है, वो शर्तें मैंने आपको गिनवा दी हैं और ऐसी उम्मीद है कि आपको शायद समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया हो तो आप ज़रूर कम्युनिकेट कर देना व्हाट्सएप। अब प्रश्न ये है कि ऐसी जो संधि है, सहायक संधि, उसको स्वीकार करने वाले कौन-कौन से राज्य हैं। अब मैं आपको बताऊँ कि ये संधि जो है लॉर्ड वेल्जली ने गवर्नर जनरल पद पर बैठते ही ये संधि उसने लागू कर दी थी। It was in 1798, सत्रह सौ अठानवे that he started this subsidiary alliance system. और सबसे पहले इसको हैदराबाद का जो शासक था, हैदराबाद के शासक को निज़ाम कहा जाता था। सबसे पहले निज़ाम ने इसे स्वीकार किया था सत्रह सौ अट्ठानवे में। उसने क्यों स्वीकार किया था? क्योंकि निज़ाम जो है वो मराठे और टीपू सुल्तान के निरंतर आक्रमणों के कारण बहुत दुखी था। आसपास का जो राज्य, Tipu Sultan as you know he was from Mysore and we are talking about Hyderabad. तो हैदराबाद और मैसूर यानी कर्नाटक और मैसूर तो जो है नेबरिंग स्टेट्स है, तो उस उस पर निरंतर हमला हो रहा था हैदराबाद के निज़ाम निज़ाम पर। कभी मराठा करते थे, कभी टीपू सुल्तान करता था। तो उसने एक अंग्रेजी सेना रख ली सहायक संधि स्वीकार करके, जिसको 24 लाख रुपए वार्षिक वो दिया करता था, और उसने अपने दरबार दरबार में से सभी फ्रांसीसियों को बाहर निकाल दिया। और इसके अतिरिक्त उसने अंग्रेज़ों के साथ एक संधि भी स्वीकार कर ली और इसके अनुसार उसने हैदराबाद में अंग्रेज़ों की सेना की संख्या बढ़ा दी गई और कुछ उससे क्षेत्र भी ले लिया अंग्रेज़ों ने। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि who was the first to adopt the policy of subsidiary alliance, तो उसका आंसर होगा हैदराबाद निज़ाम, निज़ाम ऑफ हैदराबाद। ठीक है, इसके बाद मैसूर के सुल्तान ने इसे स्वीकार किया। कैसे? देखिए, जब वेल्जली ने हैदराबाद के को मनवा लिया तो उसके अब नेबरिंग जो स्टेट था यानी मैसूर, मैसूर की ओर रुख किया उसने। अब मैसूर में टीपू सुल्तान था, वो बिल्कुल भी अंग्रेज़ों को देखकर राज़ी नहीं था। वो अंग्रेज़ी प्रभाव को तुरंत समाप्त कर देना चाहता था और वेल्जली भी टीपू सुल्तान के बढ़ते हुए प्रभाव को नहीं दे, देख सकता था। टीपू सुल्तान को सहायक संधि स्वीकार करने के लिए उसने कहा, टीपू ने इनकार किया और जो है युद्ध इनमें अनिवार्य हो गए। सत्रह सौ निन्यानवे में जो युद्ध हुआ उसमें अंग्रेज़ों ने टीपू सुल्तान को पराजित कर दिया। ये मैसूर की चौथी लड़ाई थी सत्रह सौ निन्यानवे में। इसके बाद जो मैसूर का शासक बना था कृष्ण राव, उसने सहायक संधि को स्वीकार कर लिया और उसने अपने राज्य का बहुत सा भाग जो है अंग्रेज़ों को सौंप दिया। बाकी फिर हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.